Hanuman g ka naam bajarangbali kese pada? भगवान राम के परम भक्त हनुमान जी के बारे में हमने कई kathaye सुनी हैं। हनुमान जी को कलयुग के देवता के रूप में भी जाना जाता है। मान्यता है कि हनुमान जी की पूजा करने से भक्तों के सभी कष्टों का नाश होता है, साथ ही सभी मनोकामनाएं भी पूरी होती है। हम सभी हनुमान जी को कई नामों से जानते हैं, जैसे हनुमान, पवन पुत्र, bajarangbali और संकट मोचन आदि। लेकिन क्या आपको पता है कि रुद्र अवतार हनुमान जी का bajarangbali नाम कैसे पड़ा? तो आइए जानते हैं कि कैसे हनुमान जी का नाम bajarangbali पड़ा। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार ramayan में हनुमान जी के बारे में जो उल्लेख मिलता है, उसके अनुसार हनुमान जी वानर के मुंह वाले अत्यंत बलशाली पुरुष है, जिनका शरीर व्रज के समान है। वे कंधे पर जनेऊ धारण करते हैं, उनके सिर पर स्वर्ण मुकुट है और हाथों में वे गदा रखते हैं। वाल्मीकि ramayan में उल्लेख मिलता है कि पृथ्वी पर जिन सात लोगों को अमृत प्राप्त है, उनमें कलयुग के देवता हनुमान जी का नाम भी शामिल है। महाबली हनुमान जी को bajarangbali कहे जाने के पीछे जो कथा है वो इस प्रकार है कि एक बार हनुमान जी ने माता सीता को सिंदूर लगाते देखा तो उनसे पूछा कि आप सिंदूर क्यों लगाते हो? तो इसका जवाब देते हुए माता सीता ने बताया कि वे अपने पति shri ram की लंबी उम्र और अच्छे स्वास्थ्य के लिए ये सिंदूर लगाते हैं। उन्होंने हनुमान जी को बताया कि धर्म के अनुसार जो सुहागिन महिला अपनी मांग में सिंदूर लगाती है, उसके पति की उम्र लंबी होती है और स्वास्थ्य अच्छा रहता है। माता सीता की बात सुनकर bajarangbali को ख्याल आया कि जब इतना सा सिंदूर लगाने से भगवान राम को इतना लाभ मिलता है तो पूरे शरीर में सिंदूर लगाने से भगवान राम अमर हो जाएंगे। इसलिए वे jaishriram बोलते हुए अपने पूरे शरीर में सिंदूर लगा लेते हैं। जब shri ram इस अवस्था में हनुमान जी को देखते हैं तो वे उनसे ऐसा करने का कारण पूछते हैं। तब हनुमान जी माता सीता की सारी बात भगवान shri ram को बता देते हैं। यह बात जानकर shri ram हनुमान जी की भक्ति से बहुत प्रसन्न होते हैं और उन्हें आशीर्वाद देते हैं कि आपको आज से bajarangbali के नाम से जाना जाएगा। bajarangbali में बजरंग का अर्थ केसरी रंग से है और बली का अर्थ शक्तिशाली से है। इस प्रकार उन्हें bajarangbali के नाम से जाना जाता है। जय bajarangbali, जय हो हनुमान जी की। अगर आप सभी को यह कथा पसंद आई तो इस तरह की और कथाओं के लिए मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। jaishriram.